Hello everyone, welcome back to my channel Better Kids Education. बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 3 के पर्यावरण अध्ययन की किताब AasPass का पाठ 5, छोटू का घर। तो बच्चों, आपने पाठ पढ़ा ही होगा। आज की वीडियो में हम इस पाठ के question answer करेंगे। तो बच्चों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों, शुरू करते हैं। क्वेश्चन 1 है, चित्रों में छोटू की कहानी बताई गई है, देखकर बताओ। क्वेश्चन है, छोटू ने पाइप को देखकर क्या सोचा? आंसर है, छोटू ने पाइप को देखकर सोचा कि यह स्थान रहने के लिए सबसे अधिक सुरक्षित एवं उचित है। यह उसे तेज हवा, बारिश व ठंड से सुरक्षा प्रदान करेगा। अगला क्वेश्चन है, छोटू ने पाइप का किस तरह से इस्तेमाल किया है? तो बच्चों, इसका आंसर है, छोटू ने पाइप का इस्तेमाल सोने के लिए किया है। अगला क्वेश्चन है, छोटू ने पाइप और आसपास की जगह को कौन से हिस्सों में बांटा है? तो इसका आंसर है, छोटू ने पाइप और आसपास की जगह को निम्नलिखित हिस्सों में बांटा है: सोने का स्थान, नहाने का स्थान, खाना बनाने का स्थान, कपड़े सुखाने का स्थान, पानी भरने का स्थान, बैठने का स्थान, मिलने जुलने वालों के लिए। अगला क्वेश्चन है, छोटू को इस घर के कौन से हिस्से में ज़्यादा समय बिताना पसंद होगा? आंसर है, छोटू को इस घर में मिलने जुलने वालों के लिए बैठने के स्थान पर ज़्यादा समय बिताना पसंद होगा। अगला क्वेश्चन है, छोटू ने मोनू को भी पाइप में रहने के लिए क्यों कहा होगा? आंसर है, छोटू ने मोनू को भी पाइप में रहने के लिए इसलिए कहा होगा क्योंकि मोनू के पास रहने की कोई जगह नहीं थी। पाइप में इतनी जगह थी कि मोनू आराम से रह सकता था। मोनू के रहने से छोटू का मन लगा रहता क्योंकि छोटू पाइप में अकेला होने के कारण बोर हो जाता था। अगला क्वेश्चन है, तुम्हारे घर में कौन-कौन लोग रहते हैं? आंसर है, मेरे घर में मेरे पिता, मेरी माँ और मेरी बहन रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, छोटू ने पाइप को अलग-अलग हिस्सों में बांटा। तुम भी अपने घर के अलग-अलग हिस्सों के नाम लिखो। आंसर है, मेरे घर में निम्नलिखित हिस्से हैं: बैठक, शयन कक्ष, शौचालय, स्नानघर, रसोई, पढ़ने का कमरा, सोने का कमरा आदि। अगला क्वेश्चन है, एक दिन में तुम घर के किस हिस्से में कितना समय बिताते हो? आंसर है, घर का हिस्सा और बिताया गया समय। शयन कक्ष में 8 घंटे, बैठक में 1 घंटे, रसोई में आधा घंटा, स्नानघर में भी आधा घंटा। अगला क्वेश्चन है, क्या घर का कोई ऐसा हिस्सा है जिसमें घर के कुछ लोग ज़्यादा समय बिताते हैं? आंसर है, हाँ, मेरी माँ सबसे ज़्यादा समय रसोई में बिताती हैं। अगला क्वेश्चन है, क्या घर का कोई ऐसा भी हिस्सा है जिसमें घर का कोई खास व्यक्ति जाता ही नहीं है या बहुत कम जाता है? आंसर है, मेरे पिताजी रसोई में कभी नहीं जाते हैं या बहुत थोड़े समय के लिए जाते हैं।
अगला क्वेश्चन है, ऐसे दो जानवरों के चित्र बनाओ जो हमारी इजाज़त के बिना हमारे घर में रहते हैं। चित्र के नीचे उनका नाम भी लिखो। तो बच्चों, ऐसे जानवर हैं चूहा और छिपकली, जो कि हमारी इजाज़त के बिना हमारे घर में रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, तुम अपने घर को कैसे साफ रखते हो? आंसर है, घर में सभी वस्तुओं को रोज झाड़ पोंछ कर साफ करते हैं। घर की बिखरी हुई वस्तुओं को सही स्थान पर रखते हैं। घर में रोज झाड़ू लगाते हैं। स्नान घर और शौचालय की नियमित रूप से सफाई करते हैं। अगला क्वेश्चन है, तुम्हारे घर में सफाई का काम कौन-कौन करते हैं? तो हमारे घर में सफाई का काम माताजी, भाई और बहन करते हैं। तुम अपने घर का कूड़ा कचरा कहाँ डालते हो? तो बच्चे, इसका आंसर है, हम अपने घर का कूड़ा कचरा कहाँ डालते हैं? सड़क पर रखे कचरे के डिब्बे में डालते हैं, यानी कि डस्टबिन में डालते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्या तुम्हारे घर के आसपास सफाई रहती है? आंसर है, हाँ, मेरे घर के आसपास सफाई रहती है। अगला क्वेश्चन है, क्या तुम अपने घर को किसी खास तरह से सजाते हो? कब और कैसे सजाते हो? तो आंसर है, दीपावली पर हम अपने घर को अशोक के पत्तों, फूलों, कंडील व रंगोली द्वारा सजाते हैं। रंगीन कागजों व झालरों द्वारा भी घर को सजाते हैं। अगला क्वेश्चन है, तुम अपने घर को किन किन चीज़ों से सजाते हो? उनके नाम लिखो। आंसर है, हम अपने घर को बनावटी फूलों, फूलदान, मूर्तियाँ, सजावटी लाइट, सजावटी सामान, तस्वीरों से चित्रकारी आदि द्वारा सजाते हैं। गमलों में फूल के पौधे लगाकर भी घर को सजाने के काम में लाया जाता है। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.